हेलो दोसों, गेट समेशिस मैं आपका स्वागत है इस वीडियो में एक्स्पेइन करने जा रहा हूँ सबसे पहले reversal of a language क्या होता है और दूसरा how the regular languages are closed under reversal operation तो देखो सबसे पहले अगर हम बात करें reversal of a language यह आप कह सकते हो जैसे हम string का reverse करते हैं इसे string है हमारे पास अगर a, b, c तो उसका reverse क्या होगा c, b, a मतलब हमने क्या करना है simply उस string को reverse करके लिख देना है लेकिन जब भी हम बात करते है language के reversal की इसको हम denote कैसे करते हैं l power r इस तरीकी से हम denote करते हैं मतलब हमारे पास एक language दी होई है उस language का reversal करना है देखो string का reverse करना तो बहुत easy है a, b, c का उटा कर दी है c, b, a लेकिन language के reverse में हमेशा याद रखना language का reverse तब ही होगा जब आप language के अंदर जितनी भी string आ रहे हैं वो सारी के सारी क्या होनी चाहिए reverse होनी चाहिए मतलब उस language के अंदर जितनी भी string contain कर रहे है उन सारी strings को आपको क्या करना पड़ेगा reverse करना पड़ेगा that is called a language reversal तो देखो इसका जो method है करने का वो यहाँ पे मैंने इन चार steps में यहाँ पे explain किया हुआ है और मैं सबसे पहले आपको जो है example से ही explain करने जा रहा हूँ let's say हमारे पास एक simple सा dfa है मतलब यहाँ सबसे पहले start को let's say हमारे पास regular language है और regular language के अंदर हमारे पास let's say कि set of all strings over a and b starting with a मतलब हमारे पास जो language दी हुई है कि सारी strings a और b के उपर but starting with क्या होनी चाहिए a होनी चाहिए तो अगर हम इसका regular expression लिखे simple सा है a a plus b star मतलब starting में a हो उसके बाद कुछ मर्जी हो हमें कोई problem नहीं है but starting में a ही होना चाहिए अब अगर इसका मैं dfa design करता हूँ तो dfa design करते हैं हमने क्या करना है simple सा तरीका हमारे पास already इसका जो है लिंक जो है description box में दिया हुआ है तो अब एक बर वो वीडियो जुरू चेक कर लें था कि आपको पता लग जाए कैसे design करते हैं तो मेरे पास हमने a के लिए चला दिया a के लिए मैंने इसको final state पे चला दिया और उसके बाद मुझे a और b का हमने यहां पे loop बना दिया क्योंकि a plus b का मतलब है कुछ भी आए a और b हमें कोई problem नहीं है बट starting में a आएगा और b अगर आता है तो मैं उसको क्या करता हूँ trap state में भेजेता हूँ तो trap कर दिया हमने b को तो obviously b starting में नहीं आएगा अगर आता है तो वो trap हो जाएगा मतलब accept नहीं होगा अब हमने इस dfa को obviously regular language थी तब ही उसका हमने क्या बना दिया एक finite automata बना दिया और finite automata में चाहिए आप dfa बनाओ nfa बनाओ epsilon nfa बनाओ आपकी मर्जी है तो हमने इसका dfa design कर दिया अब हमने क्या करना है इसका reverse करना है तो reverse करने के लिए आपको क्या करना है आप dfa को क्या कर दो reverse कर दो मतलब अगर ये machine m है तो हम क्या कर रहे है इसका m dash create कर रहे है और वो m dash क्या करेगा इस language के अंदर जितनी भी string आ रही है उन सारी strings को क्या करेगा वो accept करेगा तो obviously क्या होएगा reversal आपको इस तरीके से prove कर सकते हो तो अगर आप कोई भी DFA design करते हो किसी भी language के लिए उसका reverse आपको करना है तो आप क्या करो DFA का या जो भी आपके पास machine है finite automata उसका आप reverse कर दो तो यहाँ पर देखो reverse कैसे करते है सबसे पहला ज्रेप make initial state of M as final state of M dash तो यह मेरे पास क्या है M machine है तो M dash हम यहाँ पर design करते है तो M dash जब हम design करेंगे तो क्या करना है जो मेरे पास initial state थी उसको मैं final state बना दूँगा मतलब initial state यह थी इसको मैंने यहाँ पर final state बना दिया final state of M becomes initial state of M dash final state of M यह M की final state थी इसको मैंने initial state बना दिया अभी हमने कुछ लिग गया simple बस जाँ जाँ पर यह है उसी position पर करते जा रहे reverse the direction of edges पहले जो है edge इस तरीके से थी direction ऐसे थी अब हमने direction उसकी क्या कर दी उल्टा कर दिया तो direction जो है वो उल्टा कर दिया next हमारे पास क्या है no change in the loop मतलब जो भी loop है आपके उनमें हमने कोई भी change नहीं करना तो final state जो है वो मेरी यह बन गी initial state मेरी यह बन जाएगी क्योंकि जो इसमें initial थी वो यहाँ पे final बना दी जो इसमें final थी वो हमने यहाँ पे क्या बना दिया initial बना दिया चाहिए आप इसको इस तरीके से design कर लो उल्टा करके वो आपकी merge है यह simple हम simple design ही कर रहे हैं बस इसको then हमारे बास आता है कि यह जो B वाला है अगर हमने इसको भी reverse करना है मतलब इस तरीके से अगर मैं इसको reverse करता हूँ यह वाला B और यह loop मेरा as it is रहेगा A B तो यह देखो हमने इसको भी reverse कर दिया तो देखो A के लिए हमने इसको उल्टा कर दिया बस A बना दो यहाँ पर A और B के लिए इदर हो गया और यह वाला जो है मेरे पास B के लिए इदर चला गया तो यह मेरे पास क्या बनगी final final जो है वो DFA यह आप कह सकते हो final automata बन गया क्योंकि ऐसा जुरूरी नहीं कि अगर आप DFA का reverse करो तो DFA ही बने हो सकता कि DFA आपका ना बने हो सकता है आपको NFA बन जाए तो देखो यहाँ पर final step में आपको क्या करना remove unnecessarily तो देखो यह वाली state जो है वो obviously unreachable है ना तो यह यहाँ से starting is unreachable है ना और यहाँ पर भी आपकी unreachable है final state की तरफ जा रहा है लेकिन इसकी तरफ कोई भी error नहीं है तो इसको तो आप चाहे हटा भी दो तो यह आपका क्या बन गया reversal of our language तो देखो आपकी language क्या थी starting में A और चाहिए उसके बाद कुछ भी लेकिन अब आपका उल्टा हो गया starting में A और B में से कुछ भी आ सकता है last में आपका क्या आएगा A यह आएगा so this is how we do the reversal of our language और अगर in case like इसमें तो दो ही state थी अगर let's suppose कि बीच में कोई भी state हो कितनी भी states हो आपको कोई और state से कुछ नहीं करना बस starting वाली state को आपको क्या बना देना और जो final थी उसको क्या बना देना starting rest में अगर जितनी भी आ रही है उनके साथ कुछ नहीं करना arrow को जो आप क्या कर दो directions को changes कर दो so this is how we have to create the reversal of a finite automata और obviously अगर language के लिए finite automate exist कर रहा है और अगर हम उसका reverse करते हैं तो reversal के case में भी हमारा finite automate exist कर रहा है तो आप कह सकते हो कि yes जो हमारी regular languages है these are closed under reversal operation thank you